हाई इब्रीबन सेशिकाल जी सार्यानू वेल्कम एची तड़ा सार्यान ते इस चैनल ते आज ते इस वीडियो ते वेच आप गल करागे जी पंचाबी साही ते एक उग्गे नावलकार ते कहाणी कार बारे जिन्ना दा नाम है गुर्धियाल सिंग सो उन्ना दे जीवन ते रिच नामा बारे कुछ जानन दी कोशिश करांगे ते एची काफ़ी इंपोर्टेंट है उन्ना कैंडिडेट स्वास्ते जो मास्टर गेडर दी तियारी कारे ने यूजी सीनेट या फिर पंजाबी ऑप्शनल दी तियारी कारे ने इवन जो 10th 12th वाल तो अज दी इस वीडियो दे विच आपात क्रीबन 30 questions डिसकेस करांगे गुर्द्याल सिंग जीवन ते रिच नामा दे नाल रिडेटेड प्लाइस ओदे नाल जो भी एनना नू मानसन मान मिले ते जो भी एनना दे साहित दे विच एना दा योगदान सी ओ सारे बारे तो क्थनी नी होईगी य क्योंकि इनना दा पंजाबी साहित विच बहुत जायदा योगदान सी ते एक बहुत वदल्जावी लेक्याई सि पंजाबी साहित compensation डिविच क्योंकि इनना ने पंजाबी साहित sa Initially सब तो पहला एक दलित हीरो कह साख देयां दितता सी अपने एक नॉवल दे थू ते इनने दलिता नाल जो भी हो रहा सी पंजाब दे विच जो भी जिवें समाज दे विच अत्या जार हुंदा सी उनना ता इननने ओस चीज नू अपनी कलम दे नाल लोकां देग्गे पेश की ते जिस दे लिए नननों बहुत जादा श्लागा थी सराना भी मिली सी आप सारा कुछ डिसकस करांगे इस वीडियो देविच विच फर्स्ट ओव जी गुर्द्याल सिंग जी जनम जो है 10 जन्वरी 1903 नू होया सी बर्नाला पंजाब इच ते एनना दे पिंड दा नाम सी प विच किसली जाने जानते हां एक खाहाणी कारते नावल वजों क्योंकि एनना ने बहुत सारीयां कहाणियां ते बहुत ही उन्दा नावल जो ने ओ पंजाबी साही दी चोली विच पाई ने जिमें के मेरे पसंदी दा नावल कारां दे विच्छ वे एक ने ते एनना दा ज लिखे जावे ता एक मिसाल सी बागी राइटर्स दिली सो जी अपा सारे ही डिसकस करांगे बान बाई बन नेक्स्ट गुरद्याल सिंग ने सबतो पहला केडी रचना लिखी ता जी अनने सब पहला स्टोरी लिखी सी एक शॉट स्टोरी पाक गामाली उननीज सो त्वन्जा देविच लेखखनू सब्ट वद परसिद्धी किस उरुपाली मिली ता एंचान मड़ी दा दीवा फिलम विच किनना अधाकारा ने रोल नी बाए ता राजबबर ते दीपती नावल ने जो है मुख पातर अंद रोल अधा कीता सी मड़ी दा दीवा नावल किस ते अधारिट है पंचाब भी पेंडु जीवन दा बे किरक यथार्थ राजबबर जी ने जो है जगजीर दा रोल अधा कीता सी फिलम दे विच नेक्स्ट है ची मडीदा दीवा नावल दी तुलना किस नल कीती गी मडीदा दीवा तो बाद गुर्दयाल सिंग जीनू बहुँ जाधा पर सिद्धी मिली सी ते जिनने भी अपने साहितिकल लोचक ने एनने एनना दी जो तुलना है जिवें डॉक्टर अतर सिंग जी ने एननने इस दी तुलना मुणशी प्रेमचंद दे क्लासिक नावल गुदान दे नाल कीती सी ते फनेश्वर रेनू दे मेला आंचल नाल कीती ते डॉक्टर नामवर सिंग ने इसनों दुनिया दे सब्तु पर सिद रूसी नावल जंग ते अमनाल जो है इस दी तुलना कीती सी सो बहुत एक कैसा गदेया के चंगा टाइम सी उस टाइम दा पंजाबी साहित दा के इस तरह दे नावला दे नाल इस दी तुलना कीती गई मडी दा दीवा शायद पंजाबी दा पहला नावल है जिसने मेनू नशया देता है इस शब्द किसने आके ताजी ए पंजाबी साहित दूजे थाम नावलकार नानक सिंग जी ने कहे सी रूसी पाशा विच शपन वाला पहला नावल केडा सी पहला पंजाबी नावल केडा सी ताची ओं मडी दा दीवा सी जो पहली बार कोई ऐसा पंजाबी नावल जो रूसी पाशा दे विच शपया हुए ताहीद दीवासी थे एधियां बहुत जादा कॉपी जो ने उस टाइम थे वी खेंज नेक्स्ट एज गुर्द्याल सिंग दी मुद्ली सिख्ख्या दिक टे बारे दों गुर्द्याल सिंग ने मुडली सिख्या जो है वो पिंड दे स्कूल विच जो ही हासल किती ते परिवार दी आर्थिक मंध हाली दे गारण उन्हाने पड़ाई छट के बहुत मेनत किती ते बहुत और जॉब्स भी किती हैं जिमें तर खाना दा काम भी किता ते होर भी बहुत ते ना ने कई कित्या दे विच हाथ थजमाया 14 साल दी उमर विच बलवन्त को और लेना दा व्याह होया ता ज्यानी ते मैट्रिक दी पड़ाई भी ए नाल दी नाल कार गे इस तो बाद 1902 तो 1970 तक वाक वाक स्कूल ना विच एना ने अध्यापन कार्ज कीती ते उन्ही सथ पर देख्या जायता जी बहुत मेहनत कीती गुर्द्याल सिंग जीने अपने जीवन दे विच एना ने मदलब शादी तो बाद दुबारा तो अपनी जो पड़ाई सी शुरू कीती ते उसारे संगर्ष जो ने जो भी एना ने अपनी मन्जिल तक पॉंचन ली कीते उसारे अगर तुसी देखो ता चलकता नुएक मिलेगी एना दे जो जो एना दे जीवन दे संगर्ष सी जो चीजा एना ने फेस कीतिया उसारी एना ने अपने नावला दे थुरू पेश भी कीतिया ने नेक्स्ट है जी गुर्द्याल सिंग दे किस नावल दे अंग्रेजी अनवाद दा नाम दा लास्ट फ्लिकर है ता मडी दा दीवा जो है उदा अंग्रेजी अनवाद दा नाम दा लास्ट फ्लिकर है ते ए अनवाद जो है साही तक आदमी वलो कराया गया सी नेक्स्ट है गुर्धियाल सिंग दूज्जा सब्त पर सिद्ध नावल केड़ा है ता अन्यकोड एदा दान है जो 1978 विच लिख्या गया अन्यकोड एदा दान जो है वो किस ते अधारिट है पंजाबी दलिता दे जीवन ते गुर्धियाल सिंग नूँ पंजाबी दा पहला फिलोसफर गल्पकार किसने के हा उग्या लोचक डॉक्टर टी यार विनोध ने अन्यकोड एदा दान नावल दा फिलम रुपांतरन जो है वो किसने किता ता गुर्विंदर सिंग ने किता 2011 दे विच ते एदा नाम जो सी फि सेमुल जॉन ने अदा किता सी ते बहुत अच्छी मूवी से वी गुर्धियाल सिंग नावला लेखनी विच किस तरह दी पेशकारी किती गई है मुख तोर ते पेंडू कारीकरा ते काम्या दे साधमुरा दे मेंती जीवन दुखांत अनुबव जो है ओ एनना ने पेश कित सामणा करना पेंदा है सो नेक्स्ट है जी गुर्धियाल सिंग दिया रच नामा बारे गाल कार दिया सब तो पहला ते जी एननने एक सफर नामा लिखें सी लैनीन ते हिटलर दे देश विच दो हजार नौ देविच लिखें एननने ने नाटक भी लिखें निकी मूटी गल 1984 देविच एकस्ट ची गल कार दिया एनना दे नावला बारे ता सब तो पहला नने मडी दा दिवा नावल लिखें निकी मूटी देविच रेती दी एक मुठी निकी मूटी निकी मूस्तार्ट कुवेला 1989 आदचाननी राद 1922 आथनुगन 1974 अन्नेकोडिदा दान 1926 पॉफ उटाले तो पहला 1982 परसा 1990 आहन दो हुजार नौ उस्तो बाची कुछ कहाणिया में लिखें नाने सग्गी फुल 1902 चानदा भूटा 1904 ओपरा कार 1905 कुता ते आदमी मस्ती भूता 1905 बिगाना पिंड निसो क्यासी रुखे मिस्से बंदे निसो ब्यासी पकाटिकाना निसो नान्वे क्रील दी टिंगरी निसो कान्वे जियोंदे आंदे मिले 2000 दे विच लिखें लिखें बाल साहित भी एना दा काफी मश्रूर है जिस्दे विच कुछ में में रचनावा जोने जिवें बकलम खुद 1909 तर्थ सुहावनी 1990 टाईहाथ तर्ती 1993 अजादी दा मुल बाबे रतने दी चिठी राबदे बंदे महापार्त 1990 दे विचे नाने लिखें जोके नाने चार पाक गान दे विच लिखें जी खट्टे मिठे बंदे 1999 दे विच कालु को सुले कामा 1994 दे विच पीरूदी सरंगी ते संतु गपी आधी जो है नाने बच्चे अनु त्यान दे विच रख दे होई साहीत लिख्याजी स्वै जीवनी गुर्द्याल सिंग जीने ता तिन लिखियां न्यान मतियां 1990 दे विच दुजी देही 2000 विच जीवन ते साही 2005 दे इस तो इलावा गुर्द्याल सिंग ने तकरीबन बाई रच नामा दा अनुवाद कीता जिन्ना विच शर्थ चंदर दा विराज बहु क्रिष्ण सोब्ती दा मित्रो मर्चानी जिन्दगी नामा ते गोर की दा मेरा बचपन जोने वेना दे विचो मोखने सो कई वरी एन त पुरसकार ते सनमान ताची गुर्द्याल सिंग अम्रिता प्रीतम तो बाद एक जहे नावलकार ते एक जहे राइटर होए जिन्ननू बहुँ ज्यादा सनमान ते वोर्ट्स मिले सोसाप्तो बहलाची एनननू चार सरब उत्तम गल्थ पुस्तकी नाम मिले सिगे पाशावी पाग बंजाब सरकार बलू 1906-18-18-18 ते भात्तर दे विच फिर इनननू नानक सिंह नावलकार पुरसकार मिल्या 1975 ते विच साहित अगादमी पुरसकार मिल्या इनननू 1975 ते विच पंजाबी साहित सबा पुरसकार 1989 ते विच पाश अवार्ड 1995 ते विच ते सोवियत लैंड नेरू पुरस्कार सोवियत उनियन वल्लो मिल्या 1986 देविच एनना दी देशया विदेशया देविच भी एनना दी मडी द दीवा जो नावल सी ओधी खूब शलागा हुई तो एनना नू काफी विदेशी पुरस्कार भी मिले सी नेक्स्ट नेची प्रिख्या देपको कुछ तो डेली उपयोगी प्रेशन जो एक्जाम देविच पुछे जा साकते ने एनना सारे प्रश्ना देवत्तर तुसी देने ने ची कमेंट बॉक्स देविच जी में तुसी पिछली वीडियो देविच बिलकुल भी आंसर नी कीते हो साकता के वले क्वेशन था नू थोड़ी ची टाफ लगए होन बट एवले क्वेशन बहुत एजी ने सो आंसर तोड इस अब दे ओने चाहिए देने सो फर्स्ट क्वेशन है जी गुर्द्याल सिंग नू इनना दी एक रचना दा नाम सी सो तुसी मेनिंग दसना के आहन होंदा की है नेक्स्ट है जी नत्था दीना जगना किस नावल दे पातर हन उस तो बाद किस नावल दे बनी फिलम नू खेतरी पाशा फिलम दा अवार्ड मिलया बेस्ट खेतरी पाशा जो है बेस्ट रिजिनल फिलम दा अवार्ड मिलया सी नू नेक्स्ट है जी गुर्द्याल सिंग द मुखपातर है ते लास्ट क्येशन है जी किस नावल नू सारीयां पार्थी पशामा विच छापया गया तो इनना सारीयां दे अंसर जिनना नू पता ने कमेंट बॉक्स देविच कमेंट कर सकते ने जो सही अंसर होंगे ओकाल नू मैं अपनूल करतांगी चैनल देपर ही सो जी जिनना नू हले भी कोई कंफ्यूजन है इस दे रिगार्डिंग तथ उसी कमेंट बॉक्स दे विच पुट सकते हो ते प्लीज बाकियां दे नाल भी शेयर जरूर करया करो क्योंकि जो एक्जाम है तो हड़े काफी सारी इकठी आ जाने ने जदो भी चलो एवली प्र सुझेशन्स जो ने वैल्यवल सुझेशन्स देन दे रिया करो कि नेक्स्ट वीडियो किस दे ओने चाहिए थी है सो जी एवली सारे ग्रेशन्स दे आंसर थोट दे ओने चाहिए देने ते थैंक्यू जी थैंक्स फो वाचिंग प्लीज अपने अपने करा दे विच रो ते गव्मेंट दे इंस्रक्शन्स नूँ फॉलो कार दे रो थैंक्यू